Hello everyone, welcome back to my channel one vision MBBS. तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Superficial Perineal Space या फिर आप कह सकते हैं Superficial Perineal Pouch के बारे में। ठीक है, देखिए पिछले वीडियो में हमने देख लिया था हमारी डीप Perineal Space के बारे में। ठीक है, तो इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, Superficial Perineal Space के बारे में। अब देखिए, अगर आपको Superficial Perineal Pouch समझना है तो आपको, या फिर आपको डीप पेरिनियल पाउच समझना है तो आपको इस डायग्राम को देखिए, इस चार्ट को अच्छी तरह से दिमाग में याद रख लेना है कि सबसे पहले skin, superficial fascia, deep fascia और पेल्विक डायफ्राम है। उसमें सुपरफिशियल फेशिया को अगर हम डाइसेक्ट करेंगे तो उसके बाद जो हमें यूरोजेनिटल ट्रायंगल में जो स्पेस मिलेगी उसे हम कहेंगे Superficial Perineal Pouch. और फिर उसके डीप जाएंगे और डीप फेशिया, या फिर आप कह सकते हैं ना यूरोजेनिटल ट्रायंगल में डीप फेशिया ठीक हो जाता है, उसे हम कहते हैं पेरिनियल मेम्ब्रेन। तो ये जो पेरिनियल मेम्ब्रेन को अगर हम हटा देंगे तो हमें क्या मिलेगी, एक स्पेस मिलेगी जिसे, जिसे हम कहेंगे डीप Perineal Pouch. ठीक है, तो ये हो गया सुपरफिशियल और डीप Perineal Pouch. ठीक है, और ये भी हमने देख लिया था ना कि सुपरफिशियल पाउच है वो डीप Perineal Pouch से डिफरेंशिएट होता है, मतलब कि सेपरेट होता है, किसके थ्रू, पेरिनियल मेम्ब्रेन के थ्रू। ठीक है, तो ये हो गया हमारा सुपरफिशियल पाउच। ओके, ये उसकी सिचुएशन हो गई। कहाँ पे, सुपरफिशियल फेशिया और डीप फेशिया के बीच में प्रेजेंट होता है। ठीक है, और कहाँ पे, यूरोजेनिटल ट्रायंगल में प्रेजेंट होता है। तो हम यहाँ पे यही देखेंगे। देखिए, this is the superficial space of urogenital region situated superficial to the perineal membrane. और हमने डीप Perineal Pouch में क्या देखा था, वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, यूरोजेनिटल ट्रायंगल में situated deep to the perineal membrane. ठीक है, आपको डिफरेंशिएट करके याद रखना है, तभी आपको अच्छी तरह से समझ में भी आएगा। ठीक है, और दिमाग में बैठ जाएगा। ये हो गया इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। अब हम देखते हैं boundaries of the superficial perineal space. ठीक है, तो Superficial Perineal Space की बाउंड्री में सबसे पहले देखिए सुपरफिशियली, आप देखिए ना यहाँ से सुपरफिशियली क्या होता है, सुपरफिशियल फेशिया। और हमें पता है ना सुपरफिशियल फेशिया दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक होता है हमारा फैटी लेयर जो सुपरफिशियल होता है, और डीप जो लेयर होता है उसे हम कहते हैं कोलिस फेशिया या फिर मेम्ब्रेनस लेयर। तो हम कह सकते हैं ना सुपरफिशियल बाउंड्रीज कौन बनाता है Superficial Perineal Pouch की, deep layer of superficial fascia या फिर आप कह सकते हैं कोलिस फेशिया। ठीक है, तो देखिए यही लिखा है, सुपरफिशियल में कौन बनाता है, कोलिस फेशिया, सुपरफिशियल बाउंड्री। ठीक है, डीप बाउंड्री की बात करें तो वो तो हमें पता ही है डाई यहाँ से कि डीप कौन बनाता है, पेरिनियल मेम्ब्रेन। देखिए perineal membrane on each side हमें पता ही है इशियोप्यूबिक रेमाई, क्योंकि यूरोजेनिटल ट्रायंगल में लेटरल साइड मींस क्या ऑन ईच साइड लेटरली क्या प्रेजेंट होता है, इशियोप्यूबिक रेमाई। ठीक है, अब देखते हैं एंटीरियर बाउंड्री, ठीक है। एंटीरियर बाउंड्री कैसी होती है? ओपन होती है और कंटिन्यूअस होती है। Okay, continuous with space of the scrotum and penis in male and space of the clitoris in female, ठीक है। ये पहला पॉइंट हो गया। और दूसरा है एंड एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल के साथ भी कंटिन्यूअस रहती है, ठीक है। तो देखिए एंटीरियर बाउंड्री क्या होती है? एक तो ओपन होती है और कंटिन्यूअस होती है, किसके साथ? एक तो स्पेस के साथ और एंटीरियर एब्डोमिनल वॉल के साथ। तो स्पेस कौन कौन सी? मेल की बात करें तो space of the scrotum and penis, और फीमेल की बात करें तो स्पेस ऑफ द क्लाइटोरिस, ठीक है। तो ये आपको अंडरस्टैंडिंग रखनी है। पोस्टीरियर बाउंड्री की बात करें तो posterior boundary is close by the fusion of perineal membrane with the Colles fascia. अगर आपने पेरिनियल मेम्ब्रेन का वीडियो देखा होगा ना तो आपको पता होगा, तो पेरिनियल मेम्ब्रेन है वो पोस्टीरियरली क्या करती है, ये पेरिनियल मेम्ब्रेन है तो पोस्टीरियरली वो इस तरह से नीचे की ओर राउंड लेती है, ठीक है। इस तरह से जाती है और कहाँ डीप फेसिया के सॉरी सुपरफिशियल फेसिया के साथ क्या हो जाती है, फ्यूज हो जाती है। तो यही है close by the fusion of perineal membrane with the Colles fascia, means के एंटीरियरली ओपन होती है और पोस्टीरियरली क्लोज हो जाती है, ठीक है। ये हो गई Superficial Perineal Space की बाउंड्रीज के बारे में, ठीक है। अब हम देखते हैं हमारा दूसरा पॉइंट कौन सा, content of the superficial perineal space. देखिए कंटेंट में वही कंटेंट हमें देखने हैं जो हमने कहाँ पे देखे थे, हमने देखे थे हमारे डीप Perineal Space में, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या देखना है हमें, स्ट्रक्चर के बारे में, मतलब कि जो Superficial Perineal Space है उसमें कौन कौन से स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अब मेल में बात करें तो हमें क्या देखने को मिलता है, root of the penis present होता है, ठीक है, कहाँ पे, Superficial Perineal Space में। और फीमेल में बात करें तो दो चीजें देखने को मिलती है, एक होगी हमारी बॉडी ऑफ क्लाइटोरिस और दूसरी होगी हमारी टू बल्ब ऑफ वेस्टिब्यूल, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए रूट ऑफ पेनिस की बात करें तो अगर आपने देखिए ना, हमने टेंथ या ट्वेल्थ में अगर आपने रूट ऑफ पेनिस का स्ट्रक्चर देखा होगा ना तो उसमें क्या होता है, दो केवर्नोजा प्रेजेंट होते हैं और एक स्पॉन्जियोसम प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो हमें क्या, हम उसे क्या कहते हैं, दो कॉर्पोरा केवर्नोजा और एक कॉर्पस स्पॉन्जियोसम, ठीक है। और ये तीनों मिलकर क्या बनाते हैं, रूट ऑफ द पेनिस का फॉर्मेशन करते हैं। और ये भी हम जानते हैं कि रूट ऑफ पेनिस में से क्या ट्रांसफर्स करता है, it is transverse by urethra, क्योंकि रूट ऑफ पेनिस में से यूरेथ्रा भी पास होता है ना। और मेल में क्या है, यूरोजना यूरोजेनाइटल ओपनिंग सिंगल है, ठीक है, मतलब कि एक ही ओपनिंग है यूरिन पास होने के लिए और जेनाइटल ओपनिंग, ठीक है। तो ये यूरेथ्रा ट्रांसवर्स करता है कहाँ से, रूट ऑफ द पेनिस में से, ठीक है। तो ये हो गया मेल में। और फीमेल में क्या क्या है, बॉडी ऑफ क्लाइटोरिस और टू बल्ब ऑफ वेस्टिब्यूल, ठीक है। बॉडी ऑफ क्लाइटोरिस की बात करें तो रूट ऑफ पेनिस के जैसा ही है, ठीक है। और उसमें यहाँ पे क्या होता है, सिर्फ केवर्नोजा ही प्रेजेंट होता है, ठीक है। दो कॉर्पोरा केवर्नोजा ही प्रेजेंट होता है किसमें, बॉडी ऑफ क्लाइटोरिस में। और जो दोनों कॉर्पोरा केवर्नोजा है वो सेपरेट हो जाते हैं एक दूसरे के साथ बाय एन इनकम्प्लीट सेप्टा, ठीक है। अब देखिए हमने जो रूट ऑफ पेनिस में एक यूरेथ्रल ओपनिंग देखी ना, मीन्स के यूरेथ्रल ओपनिंग नहीं, वहां से यूरेथ्रा पास होता है ना, रूट ऑफ पेनिस है तो उसमें से क्या पास होता है, यूरेथ्रा पास होता है। तो उसी तरह बॉडी ऑफ क्लाइटोरिस में क्या होता है कि देखिए urethral orifice lies behind the two centimetre to clitoris, मतलब क्लाइटोरिस से टू सेंटीमीटर पोस्टीरियरली क्या प्रेजेंट होता है, यूरेथ्रल ओरिफिस। और वजाइनल ओरिफिस भी कहाँ पे प्रेजेंट होती है, just behind the urethral orifice. मतलब कि क्लाइटोरिस हुई उसके दो सेंटीमीटर बिहाइंड क्या होता है, यूरेथ्रल ओरिफिस, और उसके जस्ट बिहाइंड क्या होता है, वजाइनल ओरिफिस प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये हो गया बॉडी ऑफ क्लाइटोरिस के बारे में, ठीक है। अब हम देखते हैं टू बल्ब ऑफ वेस्टिब्यूल, ठीक है, ये भी फीमेल में प्रेजेंट होता है। Both bulb of vestibule unite and get attach to the glans clitoris, ठीक है। आपको ये स्ट्रक्चर अच्छी तरह से याद रखना है, ठीक है, क्योंकि डीप और Superficial Perineal Pouch बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कई बार इसका डिफरेंस भी पूछते हैं, ठीक है। तो ये हो गया structures of the superficial perineal space, ठीक है। अब हम देखते हैं दूसरा point, muscle on each side, okay, मतलब कि मसल कौन कौन से प्रेजेंट होते हैं हमारे Superficial Perineal Pouch में, ठीक है। तो देखिए मेल की बात करें या फिर फीमेल की बात करें, दोनों में same to same muscle he present होता है, ठीक है। कौन कौन से मसल होते हैं, देखिए बल्बो स्पॉन्जियोसस मसल है, इशियो केवर्नोसम मसल है और सुपरफिशियल ट्रांसवर्सस पेरिनियाई है, ठीक है। देखिए बल्बो पेनिस को, बल्बो स्पॉन्जियोसस मसल है वो किससे कवर करता है, बल्बो पेनिस को, ठीक है। दूसरा यहाँ पे लिखा है कॉर्पोरा केवर्नोसा ऑफ पेनिस, इसको कवर करने वाला मसल कौन सा है, इशियो केवर्नोसस मसल। केवर्नोसा है तो केवर्नोसस मसल, कौन सा, इशियो केवर्नोसस, ठीक है। बल्बो पेनिस है तो बल्बो स्पॉन्जियोसस मसल, ठीक है। और एक तो हमें पता है डीप पेरिनियल पाउच में क्या था, डीप ट्रांसवर्सस पेरिनियाई, और यहाँ पे क्या है, सुपरफिशियल ट्रांसवर्सस पेरिनियाई है, ठीक है। फीमेल की बात करें तो मसल तो सेम टू सेम है, लेकिन स्ट्रक्चर चेंज होंगे ना, कि जो बल्बोस्पॉन्जियोसस मसल है वो किसे कवर करता है, बल्बो वेस्टिब्यूल को, ठीक है। इशियो केवर्नोसस मसल किसे कवर करता है, कॉर्पोरा केवर्नोसस ऑफ क्लाइटोरिस को, और सुपरफिशियल ट्रांसवर्सस पेरिनियाई तो प्रेजेंट ही है, ठीक है। ये हो गया मसल ऑन ईच साइड, ठीक है। अब नर्व्स की बात करें, मतलब कि कौन कौन सी नर्व्स प्रेजेंट है हमारे Superficial Perineal Pouch में, ठीक है। तो देखिए जो पेरिनियल नर्व है उसकी तीन ब्रांच यहाँ पे प्रेजेंट होती है, कौन कौन सी, पोस्टीरियर स्क्रोटल नर्व, ठीक है, branch of bulb and muscular branch of perineal nerve, ठीक है। हमने डीप पेरिनियल स्पेस में कौन कौन सी नर्व देखी थी, डोर्सल नर्व ऑफ पेनिस और पेरिनियल नर्व, ठीक है। यहाँ पे कौन कौन सी है? पेरिनियल नर्व की तीन ब्रांच प्रेजेंट है, posterior scrotal branch of bulb and muscular branch, ठीक है। यही पेरिनियल नर्व की ब्रांच कहाँ पे प्रेजेंट है? फीमेल में, लेकिन नाम चेंज होंगे ना। यहाँ पे कौन का पोस्टीरियर स्क्रोटल नर्व, यहाँ पे पोस्टीरियर लेबियल नर्व, यहाँ पे ब्रांच टू बल्ब, यहाँ पे branch to bulb of vestibule, ठीक है, मस्कुलर ब्रांच, मस्कुलर ब्रांच, ठीक है। ये पेरिनियल नर्व के ब्रांच हो गई, ओके। अब देखते हैं लॉन्ग पेरिनियल नर्व कहाँ से निकलती है? From the posterior cutaneous nerve of thigh, ठीक है, उसकी लॉन्ग पेरिनियल नर्व, ये ब्रांच भी यहाँ पे देखने को मिलती है, कहाँ पे? मेल और फीमेल के Superficial Perineal Pouch में, ठीक है। तो ये आपको याद रखनी है नर्व्स। अब हम बात करते हैं वेसल्स की, ठीक है, कौन कौन सी वेसल्स प्रेजेंट होती है। अब देखिए मेल में बात करें वेसल्स की तो देखिए कौन कौन सी है? पेरिनियल आर्टरी की दो branch, okay, two branch of the perineal artery present होती है। कौन कौन सी? Posterior scrotal artery and transverse perineal artery. तो यहाँ पे पोस्टीरियर स्क्रोटल है तो फीमेल में पोस्टीरियर लेबियल, और ये ट्रांसवर्स पेरिनियल है तो यही नाम होगा ट्रांसवर्स पेरिनियल, ठीक है। ये हो गए पेरिनियल आर्टरी की दो ब्रांच, कहाँ से पास होती है? Posterior sorry superficial perineal pouch में से, ठीक है। फिर देखिए जो हमने डीप Perineal Space का वीडियो देखा होगा तो डीप Perineal Space में आर्टरी ऑफ पेनिस की हमने चार ब्रांचें देखी थी, ओके, जो स्टेम बना के वहां से पास होती है, उसका स्टेम वहां पे प्रेजेंट होता है, कहाँ पे? डीप पेरिनियल पाउच में, ठीक है। तो वही कहाँ पे प्रेजेंट होती है? Superficial Perineal Pouch में भी प्रेजेंट होती है। कौन कौन सी देखिए ना, artery to bulb of penis है, यूरेथ्रल आर्टरी है, deep and dorsal artery of penis है, ठीक है। यही हमने डीप Perineal Space में भी पढ़ा था, ठीक है। यही फीमेल में होगा, लेकिन पेनिस की जगह क्या होगा? क्लाइटोरिस होगा। देखिए artery to bulb of penis तो artery to bulb of vestibule, ठीक है, urethral artery, urethral artery, deep dorsal artery of penis, deep dorsal artery of clitoris, ठीक है। ये हो गया vessels of the superficial perineal space में प्रेजेंट होगी, ठीक है। अब देखते हैं लास्ट पॉइंट हमारा glands, sorry glands and ducts, okay. तो मेल की बात करें तो हमने डीप पेरिनियल पाउच में क्या देखा था? बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड वहां पे प्रेजेंट थी, लेकिन फीमेल में डीप Perineal Space में कोई भी ग्लैंड प्रेजेंट नहीं थी। लेकिन अगर हम Superficial Perineal Space की बात करें तो देखिए मेल में कोई ग्लैंड तो प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, ग्लैंड क्या है? एब्सेंट है, लेकिन डक्ट प्रेजेंट है। कौन सी? बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड की जो डक्ट है ना वो Superficial Perineal Space में से पास होती है। लेकिन अगर हम फीमेल की बात करें तो डीप Perineal Space में तो कोई ग्लैंड प्रेजेंट नहीं थी, लेकिन यहाँ पे ग्लैंड और डक्ट दोनों प्रेजेंट है, ठीक है। कौन सी ग्लैंड प्रेजेंट है? ग्रेटर वेस्टिब्युलर ग्लैंड प्रेजेंट है, ठीक है, और उसकी डक्ट भी यहीं से पास होती है, ठीक है। तो ये हो गया glands and duct of the present in the superficial perineal space, ठीक है। तो this is the all about of the superficial perineal space, ठीक है।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसे LIKE, SUBSCRIBE एंड SHARE जरूर करना। और अगर आपको इस वीडियो के चार्ज चाहिए तो मैंने मेरे सोशल मीडिया ग्रुप्स की लिंक डिस्क्रिप्शन पर रख दिया, वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, thank you everyone, thank you for watching this video and keep watching.